Hello friends, welcome back to my channel the brown family. इसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज है संडे का दिन और सुबह के बज रहे हैं 6:30 और हम लोग हो गए नहा धो के रेडी। मैं, मेरी फ्रेंड और मेरी भतीजी, हम तीनों जा रहे हैं Sadar bazar, दिल्ली के Sadar bazar घूमने। मतलब मैं पहली बार जा रही हूँ, ये लोग जा चुके हैं एक दो बार। तो देखते हैं वहाँ क्या क्या मिलता है हमें। तो चलिए चलते हैं।
और हम गए थे मेट्रो से, हम पहुँचे 30 हज़ारी। 30 हज़ारी हम पहुँचे थे सुबह 7:30 बजे। हम यहाँ मेट्रो में बातें कर रहे हैं दोनों फ्रेंड्स गपेड़ू। और हम 30 हज़ारी पहुँचे 7:30 बजे। हमने नीचे से लिया ई रिक्शा, जो कि 10 रुपये सवारी लेता है, एक सवारी के 10 रुपये, और वो Sadar bazar मार्केट के अंदर ही छोड़ता है।
समझ नहीं आ रहा मार्केट कहाँ से कहाँ एंड होगा।
यहाँ पे हम हंसी मजाक कर रहे हैं क्योंकि जब मैंने एंटर किया तो मुझे मार्केट अच्छी नहीं लग रही थी, थोड़ा पुराना पुराना सामान लग रहा था, तो फिर मुझे ऐसा लगा कि मैं कहाँ पहुँच गई। बट जब मैं अंदर एंटर किया तो मुझे अच्छा फील होने लग गया। शुरुआत में हमने देखे मंगलसूत्र, जो कि 50 रुपये पर पीस था और अच्छा भी लग रहा था। और ऐसे ये वाले नेकलेस थे हमारे 50 रुपये पर पीस, ये भी बहुत सुंदर सुंदर थे। हमने इसमें से कलर डिज़ाइन भी देखे। ये थी सारी हेयर एक्सेसरीज़ जो कि हम देख रहे थे।
हेयर
क्लिप्स ये बहुत सुंदर सुंदर थे, लड़कियों के लिए भी और लेडीज़ के लिए भी अच्छे थे। यहाँ पे थे टियाराज, क्लचर्स, मतलब हेयर की जो भी आप प्रोडक्ट लेना चाहते हैं सारे लाइन से लगे हुए थे। और रीज़नेबल प्राइस भी था इनका, ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं था कि महंगा दे रहे हों बहुत ज़्यादा। और हम अगर जैसे थोड़ा ज़्यादा सामान लेते हैं तो वो लोग कम भी कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है सारा कुछ। और अब मैं देख रही थी टियाराज, मैं कुछ अच्छा सा ढूंढ रही थी, मुझे मिला भी गोल्डन कलर का पर्ल वर्क में, और ये लगाया हुआ बहुत सुंदर लगता है। इसके बाद हम पहुंचे नेकलेसेस की शॉप पे, जो सेल थी 120 और 200 रुपये की थी। और इसमें कलर डिज़ाइन बहुत ही प्यारे प्यारे थे, multi colour, red, blue, green, सारे कलर थे इसमें इनके पास। पर इनका रेट एक ही था, सेल में था। और ये 200 रुपये की सेल और 120 की सेल, बट इनके पास कलेक्शन बहुत ज़्यादा था। जैसे कि देख ही रहे हैं आप, इनके पास मल्टी कलर्स रखे हैं और मल्टी डिज़ाइंस।
ये सब देखने पे ऐसा लगता है कि हम सारे ही ले लें, बट हमारा बजट काम नहीं करता <laughs> तो हम एक दो पीसीस ही लेते हैं इससे। ये सारी शॉप ढूंढने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि हम Sadar bazar में जाते जाएंगे और लाइन से हमें सारी शॉप्स मिलती जाएंगी और सभी शॉप्स की अपने अपने रेट होते हैं। हमें बस देखना है, ध्यान देना है कि हमें क्या सही लग रहा है रेट, वो हम लगा के ले लें। और वहाँ के दुकानदार सारे रेट लगा भी लेते हैं रीज़नेबल प्राइस। तो ऐसा इसलिए मैंने पर्टिकुलर कोई शॉप का नाम नहीं दिया आपको। ये थे हेयर एक्सेसरीज दूसरे वाले जो गजरे थे, ये पेयर 50 रुपये के दो थे। और ये लगाए हुए जब हम फेस्टिवल सीजन्स में लगाते हैं तो ये सुंदर लगते हैं बहुत, फ्लावर्स गजरे वगैरह। ये थे 140 रुपये के 35 पीस Earings के और ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल थे। ये कॉलेज गर्ल्स के लिए बहुत सुंदर लगते हैं। इसमें मल्टी कलर्स थे और डिज़ाइंस थे।
प्यारा लग रहा है ना। एक और है।
यहाँ पे सबसे ज़्यादा Sadar bazar में मैंने यही देखा कि हाँ, हेयर एक्सेसरीज़ और Earings, कंगन, नेकलेसेस ये बहुत ज़्यादा ह्यूज मात्रा में मिलते हैं और कम भी कर लेते हैं, दुकानदार भी सही होते हैं, रीज़नेबल प्राइस लगा देते हैं।
तो लग रहा है बट आप ये।
और कलर भी बहुत, जो कलर हमें चाहिए हमें वो वहाँ इजीली मिल भी जाता है। तो एक एक डिज़ाइन के कम से कम भी उन्होंने 15-15 कलर रखे हुए थे। तो बस हम अपनी पसंद का सामान देख रहे थे कि हमें क्या लेना है। ये Earings भी मुझे बहुत पसंद आए थे ग्रे कलर के। ये सिर्फ 20 रुपीज़ में थे, कॉलेज गर्ल के लिए बहुत सुंदर। सिर्फ 20 रुपीज़ की पूरी सेल थी ये, कोई से भी Earings ले लो 20 रुपीज़। ऑप्शन अच्छा है कलेक्शन करने के लिए। हम घूमते घूमते पहुँचे इस शॉप पे, मतलब इस गली में, जिसका नाम था गुप्ता मार्केट Sadar bazar. ये एक गली है लंबी सी और इसमें मिलते हैं Earings, ज्वेलरीज, मतलब bridal jewellery, non bridal jewellery, लड़कियों के लिए लेना है, लेडीज़ के लिए लेना है, आप कुछ भी ले सकते हैं इसमें से। और हम घूमते घूमते इसमें आगे जब हम गए सारी शॉप सर्च करते हुए, तो हमें एक शॉप मिली जिसका नाम था राजलक्ष्मी, जिस पे मैं अभी खड़ी हूँ। तो राजलक्ष्मी शॉप में जब मैं पहुंची तो इसमें इनके पास भी एक ह्यूज कलेक्शन था। छोटी सी शॉप थी बट बहुत सारा अच्छा सामान था इनके पास। Earings तो इनके मुझे बहुत ज़्यादा ही पसंद आई थी इनकी कलेक्शन। और हर एक Earings के इनके पास 15 से 20 कलर थे, एक एक Earings के मल्टी कलर्स रखे हुए थे। और ये शॉपकीपर भैया बहुत अच्छे भी थे, अच्छे से दिखाया इन्होंने, ये नहीं लगा कि हाँ हम 100 रुपये वाली या 50 रुपये वाली चीज़ ले रहे हैं तो उनको ना दिखाया जाए, 5000 वाली चीज़ों को दिखाया जाए, ऐसा कुछ नहीं किया इन्होंने। मुझे भी बहुत अच्छे से दिखाया इन्होंने Earings.
और आप देख ही सकते हैं कितना अच्छा अच्छा है। ये था रानी हार जो मेरी फ्रेंड देख रही थी। और ये इनके Earings लगे हैं सामने से ही, जो हमें मार्केट में 150, 200, 300 में मिलते हैं, इनके पास हमें ईज़िली 100, 120, 90 ऐसे मिल रहे थे हमको। तो मुझे अच्छा लगा ये सारी चीज़ें, तो इसलिए मुझे लगा मुझे आपको भी बताना चाहिए। और मैं इन शॉपकीपर भैया का आपका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी इनका लिंक, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ये भी एक रानी हार था, ये बहुत सुंदर था और मुझे बहुत प्यारा लग रहा था ये। ये था चोकर सेट जो मेरी फ्रेंड देख रही थी, और पहले उसने चेक किया और फिर मैंने चेक किया इसको। हम दोनों एक दूसरे को चेक करके देख रहे थे कि कैसा लग रहा है ये।
ये ले लिया ना आप सारे?
और हमने यहाँ से लिए बहुत सारे Earings, ज्वेलरीज।
हाँ जोड़ो भैया, मैं जोड़ रहा हूँ, देखो मैं देख रही हूँ।
ये हमारी बिलिंग कर रहे हैं अभी भैया। ये वाले Earings है ओनली 10 रुपीज़ में 6 पीस। फिर हम आगे बढ़े, हमें मिले कंगन की शॉप। ये थे कंगन पेयर, एक पेयर था 100 रुपये का, और इनके पास मल्टी कलर थे पूरे। इन्होंने 4-5 कार्टन भर रखे थे सिर्फ इसी कंगन से, और इसके पास बहुत सारे कलर थे इनके पास। मैं पहन पहन के चेक कर रही हूँ कि मेरे हाथों पे कौन सा अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं सारे तो नहीं ले सकती, इसलिए जो मेरे पास कलर नहीं है और फेस्टिव सीज़न शुरू होने वाला है, तो मुझे ऐसा लगा जो मेरी साड़ी हाँ है मेरे पास, मैं उसी टाइप का कुछ ले लूँ जो मेरे यूज़ में आए। और यहाँ पे थे कंगन। इस वाली शॉप में भी कंगन का सेट बहुत अच्छा था, और इनके पास भी हर डिज़ाइन और जैसे कि आपके पास होता है ना कि अगर किसी के पास जा रहे हो आप और वो वाला आपको डिज़ाइन पसंद है पर आपको साइज़ नहीं मिल रहा, तो प्लीज़ एक बार शॉपकीपर से ज़रूर पूछें, क्योंकि उनके पास अंदर ये रखा रहता है साइज़ेस वगैरह, तो साइज़ की कभी कोई दिक्कत आई नहीं है।
मुझे जैसा ऐसा लगा, मैं फ़र्स्ट टाइम इस मार्केट में गई थी तो मुझे कोई दिक्कत अभी तक नहीं आई थी। हाँ, पर मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, मेंशन कर दूँ यहीं पर ही कि आप खाना प्लीज़ अच्छे से खा के जाएं, क्योंकि मार्केट की शुरुआत में और सीधा फिर मार्केट की एंड, मतलब अगर हम 2 घंटे विज़िट कर लेंगे मार्केट की, उसके बाद ही कुछ खाने को मिलता है यहाँ पे। बीच में मार्केट में कुछ भी नहीं है ऐसा कुछ भी खाने के लिए। और पानी की बॉटल भी ज़रूर रख लें आप अपनी, हमने तो रखी हुई थी पानी की बॉटल, पर हम खाने का कुछ ऐसा लेके नहीं गए थे, सीधा हमें एंड में मिला था खाने को कुछ। तो ये मेरा पहला एक्सपीरियंस था, इसलिए मैंने आपके साथ शेयर किया। ये थी ऑक्सीडाइट ज्वेलरियाँ और ये पटरी पे ही थी, हमने रेडी वाले से ही देखी थी। और इनके रेट भी रीज़नेबल ही थे, इन्होंने कम भी कर लिए थे इन भैया ने। जब हमने 5-6 पेयर्स लिए इनसे तो इन्होंने कम भी कर लिए थे। और बहुत ही ब्यूटीफुल कलेक्शन था इनका, 180 ऐसे कलेक्शन था, बहुत सुंदर सुंदर कलेक्शन। और हम इनसे कम करा रहे हैं इसलिए हम हंस रहे थे, भैया कुछ कुछ बोल रहे थे इसलिए, क्योंकि हमने 6-7 पेयर लिए थे तो हम कम करा रहे थे इनसे कि भैया कम कर लो। देख ही सकते हैं आप कितनी भीड़ हो रही है। और ये दूसरी रेडी थी, मतलब जो पटरी पे ही दूसरी रेडी थी, जिससे हमने लिए थे हाथों के कंगन, जो कि 60 रुपये से स्टार्टिंग थी और 500 तक जा सकते थे आप। तो हम इसमें भी पहन पहन के चेक कर रहे हैं कि हमारे हाथों पे कौन सा अच्छा लगेगा। तो ये वाले अंकल भी बहुत अच्छे थे, इन्होंने मतलब मुझे चेक करने दिया। बहुत सारी ज्वेलरी मैंने इनकी चेक करी, बट लिया मैंने कम ही था, पर चेक मैंने बहुत सारा बहुत सारा किया। तो अंकल बुरा भी नहीं माना कि कई कोई होते हैं ना शॉपकीपर बोल देते हैं कि हाँ इतना सारा चेक करो, लेना देना नहीं है, पर ऐसा इन्होंने कुछ नहीं कहा। बल्कि यहाँ Sadar bazar में कोई भी शॉपकीपर ने ऐसा कुछ नहीं कहा, क्योंकि हमने हर दुकान से एक दो एक दो पीस ही उठाए थे और चेक हमने बहुत किया था। तो ये व्यवहार मुझे थोड़ा अच्छा लगा। तो लगभग लगभग मैंने सारी कलेक्शन इनकी चेक कर डाली थी। बाद में अंकल ज़रूर सोच रहे होंगे बदमाश लड़कियाँ, सारी चेक कर डाली। मैंने और मेरी फ्रेंड ने भी लिए थे इसमें से 3-4 मैंने और 3-4 मेरी फ्रेंड ने भी लिए थे।
इससे आगे गए, हमें एक शॉप भी मिली जिसमें oxidised jewellery ही थी इसमें भी, और इनके पास भी कलेक्शन बहुत अच्छा था। प्राइस इनके भी रीज़नेबल थे, पर ये ज़्यादा, इन भैया ने ज़्यादा कम नहीं किया, थोड़ा ही बहुत प्राइस कम किया। और ज़्यादा लेते तो शायद ज़्यादा कम करते, हमने एक दो ही लिया था, इस वजह से शायद इन्होंने ज़्यादा कम नहीं किया। पर इनका कलेक्शन इनका भी बहुत अच्छा था। जैसे ये वाली ज्वेलरी देख सकते हैं, ये 110 की थी ओनली, 110 रुपीज़। इन्होंने बोला तो महंगा था, 130 या 140 बोला था, पर हमने कम करवाया था। तो हम जो ऑनलाइन ज्वेलरी देखते हैं ऑक्सीडाइज्ड, वो सारी थी इनके पास। हमने अगर कोई पिक्स भी दिखाई है तो वो इनके पास अवेलेबल थी। वो बोल रहे थे कि हम दिखाते हैं आपको, क्योंकि इनके ना छोटे छोटे जो दुकानें होती हैं वो बाहर की साइड होती हैं, उनकी जो बड़ी गोदाम्स होते हैं, बड़े बड़े गोदाम्स होते हैं, वो अंदर की साइड होते हैं। तो ये वहाँ से ला के दिखा देते हैं। अगर हम इन्हें कोई दिखाएंगे ऑनलाइन, अगर हमें कुछ पसंद है ऑनलाइन और हमें वैसा ही लेना है यहाँ से, तो रीज़नेबल प्राइस में। ये हमने दूसरे वाले हेयर एक्सेसरीज देखी थी, ये भी बहुत सुंदर कलेक्शन था। 100 रुपीज़ का ये डब्बा था पूरा। और अब हम जा रहे हैं अपने घर की तरफ, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये व्लॉग बहुत पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो इस व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। Thank you.